हाँ जी फ्रेंड्स, क्या हाल चाल? Welcome with kritika saw. तो गाइज़ आज मैंने देखा मैडम साहिबा का व्लॉग एंड मैडम साहिबा का व्लॉग देखने के बाद मुझे समझ में आ गया कि इस मैडम साहिबा को सच में सच में एक ऐसे इंसान की ज़रूरत है जो कि इसे सही चीज़ गाइड कर सके, जो इसे समझा सके कि सही क्या है, गलत क्या है, इसे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। वैसे तो जनरली ये काम पेरेंट्स का होता है, लेकिन इनके पेरेंट्स तो खुद ही अलग रहते हैं, वो खुद ही साथ में कभी टाइम स्पेंड नहीं कर पाए तो वो बच्चे को क्या ही सीख देंगे। इस वजह से मैडम आज इस स्टेज पे पहुंची हुई है। लेकिन फिर भी जिस तरह से इनकी माँ इनके साथ में रहती है तो मुझे ऐसा लगता है कि इससे लेडी को अपनी माँ से थोड़ा बहुत कुछ सीखना चाहिए। वैसे ये अपनी माँ की बिल्कुल केयर नहीं करती, वो तो सब कुछ साफ-साफ नज़र आता है, दिखता ही है कि किस तरह से अपनी माँ को सिर्फ एक मेड बना करके, सिर्फ एक दाई बना करके रखा हुआ है अपने बच्चे को पालने के लिए। लेकिन फिर भी जिस तरह से इनकी हरकतें हैं ना, वो देख करके ऐसा लगता है कि यार इनकी लाइफ में कोई ऐसा इंसान आए जो इसे सही तरीके से गाइड कर सके। वैसे ये एक्सपेक्टेशन मैडम ने जनाब से की थी, लेकिन वो तो खुद ही ठरकी निकला, वो क्या ही इसे सही और गलत सिखाने का, वो सिर्फ इसके पैसे पे पलता है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं। एंड ये सारी चीज़ें मैं इसलिए कह रही हूँ because madam ने जो अपने व्लॉग्स में अपलोड किया है, जो चीज़ें दिखाई हैं, उससे ऐसा लगता है कि ये भी धीरे-धीरे मतलब कि सोचने की शक्ति को, समझने की शक्ति को खो चुकी है। जिस तरह से चबूतरा अपने ऊपर का माला उसका जो खाली है ना, ऊपर का जो उसका दिमाग खाली है, उस तरह से लगता है कि अब मैडम का भी सेंस ऑफ ह्यूमर वैसा ही होते चला गया है। दोनों एक दूसरे को कॉपी करते रहती है, दोनों एक दूसरे की चीज़ें अपनाते रहती है, नेगेटिव चीज़ें सीखती रहती है। मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आता। ऊपर से पता नहीं इनके घर पे ऐसा कौन सा जो कल्चर है, कौन सा ऐसा नियम है, या फिर आप ऐसा बोलो कि पुश्तैनी ये चीज़ चली आ रही है बहुत टाइम से कि अधेड़ उम्र की हो जाने के बाद इन लोगों को बचपने की एक्टिंग करके दिखानी है, बच्चा बन करके दिखानी है। ये चीज़ें चबूतरा भी करती है एंड ये चीज़ें मैडम साहिबा भी करती है। फॉर एग्जाम्पल कि चबूतरा के बारे में आप सबको पता ही होगा कि जैसे ही वो मौदा चली जाती है तो फ्रेंड्स घबराहट होने लगी है, फ्रेंड्स ओ आ, मेरे हाथों से खाना गिर गया, फ्रेंड्स अब अम्मा मुझे डांटेगी, अब मैं क्या करूं, मैं क्या करूं, मेरा गुटखा किंग भी मुझसे नाराज़ हो जाएगा। हमारे गांव में ऐसा होता है फ्रेंड्स कि बहू से कुछ गलती हो जाती है तो सास बहुत गुस्सा करती है फ्रेंड्स, मुझसे भी ऐसी गलती हो गई फ्रेंड्स, लेकिन लेकिन मैं जैसे ही मुंबई जाती हूँ ना तो मैं मास्टर शेफ बन जाती हूँ फ्रेंड्स। मैं अपने गुटखा किंग को ऑमलेट बना करके देती हूँ और फिर चीनी वाले पराठे, वो भी एकदम शुद्ध घी में कोटेड कर करके मतलब फ्रेंड्स मैं क्या ही आपको बोलूँ, मुझे मतलब घबराहट होने लगी है फ्रेंड्स। वो वो अलग बात है कि मैंने इतना बड़ा रेस्टोरेंट खोल लिया है, सब कुछ कर लिया है, सारी चीज़ें सेटअप कर ली है, अच्छा खासा मैं इनकम भी कर लेती हूँ फ्रेंड्स, लेकिन लेकिन फिर भी मैं बचपने की जैसे मतलब छोटी बच्ची के जैसे मुझे घबराहट होने लगती है फ्रेंड्स। तो ये सारी हरकतें चबूतरा की हैं। वो टाइम टू टाइम बच्चा बन ही जाती है, जबकि उसकी आधी से ज़्यादा उम्र पार हो चुकी है। एंड सेम चीज़ सेम चीज़ मैडम ने भी अभी कैरी किया हुआ है। मतलब फुल ऑन पैसा मैडम के पास तो है ही। पूरी फैमिली को, इब्राहिम फैमिली को मैडम ने ही पाला हुआ है। जनाब को मतलब अनगिनत चीज़ें मैडम ने गिफ्ट कर दी है। एक्सपेंसिव से एक्सपेंसिव चीज़ें, चाहे वो कार हो, चाहे वो घर हो, चाहे वो आईफोन हो या फिर आपका एयरबड्स हो, एप्पल की कुछ भी, गुची के इतने सारे शूज़ और काफ़ी सारे जैकेट्स, मतलब हर चीज़ जो कि एक्सपेंसिव से एक्सपेंसिव होती है वो सब मैडम ने जनाब को गिफ्ट किया है। लेकिन फिर भी मैडम अपने लिए एक डिनर सेट नहीं खरीद सकती। उन्हें डिनर सेट चाहिए अपने बर्थडे पे एज अ गिफ्ट, वो भी जनाब से। आप आ, मुझे याद आ गया, yes yes guys, yes guys, मुझे याद आ गया, मुझे ना एक डिनर सेट चाहिए। यस, जनाब मुझसे पूछ रहे थे कि तुम्हें क्या चाहिए गिफ्ट में, दीपे दीपे बताओ तुम्हें गिफ्ट में क्या चाहिए। यस गाइस, मुझे फाइनली याद आ गया कि मुझे एक डिनर सेट चाहिए। यस शोएब, शोएब आप मुझे एक डिनर सेट ला करके दे दो। मैंने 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 उस दिन आपको कहा था शोएब कि मुझे एक डिनर सेट चाहिए। बताओ, वो अलग बात है कि मैं खुद परचेज कर सकती हूँ, मैं ऑर्डर भी कर सकती हूँ, या फिर मैं जियो मॉल जाऊंगी एंड वहाँ पे सारी चीज़ें तो वैसे भी मिल ही जाती है, तो मैं डिनर सेट भी लेकर के आ सकती हूँ गाइस। लेकिन लेकिन मुझे अपने जनाब को एक कंटेंट देना है, क्योंकि वो नल्ला निकम्मा घर पे ऐसे ही बैठा हुआ है। काफ़ी दिनों से आपको पता है कि हम बिग बॉस के बारे में चर्चा कर रहे थे कि मेरे जनाब जो है वो बिग बॉस में जाएंगे, बिग बॉस में जाएंगे, बिग बॉस में जाएंगे, लेकिन इस फालतू आदमी ने उस चीज़ को भी मतलब बैकआउट कर दिया। उस चीज़ के लिए भी इसने वीडियो बना दिया कि मैं बिग बॉस में नहीं जाने वाला हूँ, मुझसे बिग बॉस नहीं होने वाला, मैं फ़िलहाल तो बिग बॉस में बिल्कुल भी नहीं जाऊँगा। तो अब जो बचा कुचा कंटेंट था ना गाइस, वो भी इस जनाब ने ख़त्म कर दिया। तो कुछ तो कंटेंट देना पड़ेगा ना गाइस। तो यस गाइस, फाइनली मैंने सोचा है कि मैं अपने बर्थडे का गिफ्ट का जो कंटेंट है ना वो जनाब को दे देती हूँ। सो गाइस, मुझे ना एक डिनर सेट चाहिए, प्लीज़ प्लीज़ जनाब, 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 प्लीज़ प्लीज़ मुझे एक डिनर सेट ला के दे दो ना, प्लीज़ प्लीज़ जनाब मुझे एक डिनर सेट ला करके दे दो ना। तो मतलब कि जिस तरह से चबूतरा बचपने में चली जाती है, उस तरह से मैडम ने भी ये चीज़ अपने व्लॉग में दिखाई कि अधेड़ उम्र की हो जाने के बाद इसे भी बचपने की एक्टिंग, बच्चा बनने की एक्टिंग, ओवर एक्टिंग, एक्टिंग नहीं ओवर एक्टिंग करने की आदत हो चुकी है। इवन जनाब ने भी व्लॉग में कई बार बोला है कि हो गया, हो गया, तुम्हारा ओवर एक्टिंग स्टार्ट हो गया, हो गया दीपी, तुम्हारा over start, over acting start हो गया।
तो इतना सब कुछ बोलने के बावजूद इसकी जो ओवर एक्टिंग है वो ख़त्म नहीं होती, ये ओवर एक्टिंग दिखाती ही रहती है। एंड इतना कुछ जनाब को देने के बावजूद इसके पास में इतने पैसे नहीं है कि ये खुद से जाकर के डिनर सेट खरीद ले। एंड डिनर सेट वो भी कोई अपने बर्थडे पे गिफ्ट मांगता है। <laughs> मतलब जो ये पोर्ट्रे करती है ना, जो ये दिखाती है ना कि मैं एक प्रॉपर हाउस वाइफ हूँ, जिस तरह से एक हाउस वाइफ अपने घर को संभालती है, बच्चों को संभालती है, दिन भर बिजी रहती है, वैसा इसके अंदर तो कुछ दिखता ही नहीं है। मतलब सुबह सो करके उठना है, ब्रश भी नहीं करना एंड व्लॉग बनाना स्टार्ट कर देना। भगवान जाने कब ये नहाती है, कब ये बच्चे को संभालती है, कब ये घर का काम करती है, because सब चीज़ के लिए तो इसके पास में आ, लोग अवेलेबल है, चाहे वो ड्राइव करना हो, चाहे घर पे साफ सफाई करना हो, खाना बनाना हो, बच्चे को संभालना हो या फिर हस्बैंड पे ध्यान रखना हो, ये सब कुछ के लिए एक एक पर्टिकुलरली पर्सन इसने अपने पास में रखा हुआ है। तो हाउस वाइफ वाले तो कोई भी लक्षण इसके अंदर है नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ एक लेजी लेडी है जिसे कुछ भी करने का मन नहीं करता, ना नहाने का, ना तैयार होने का, ना अपने बालों में कंघी करने का। यही रीज़न है कि इसने अपने बालों को कट करवा लिया, अपने हेयर्स को कट करवा लिया कि किसी भी तरह से रख लूँ, किसी भी तरह से कैसे भी फोल्ड कर लूँ, देखने में तो ऐसा लगेगा कि हाँ चलो इसने बाल को अपने कॉम किया हुआ है। जैसे पहले ये डायन जैसी लगती थी वैसे चुड़ैल जैसी अब ये नहीं लगेगी। बस यही इसका मेन रीज़न था कि इसने अपने बालों को कट करवा लिया। एंड पता नहीं कभी कभार ही ऐसे दर्शन होते हैं इसके व्लॉग में कि लगता है कि हाँ ये नहा धोआ करके आज आई है। जैसे कि अभी लास्ट इसके बर्थडे वाले व्लॉग पे जो आधी रात में इसका जो बर्थडे सेलिब्रेशन हुआ, उसमें लग रहा था कि हाँ शायद मैडम ने आज नहाया होगा and full on dress up करके ये बारह बारह मतलब बारह बजे रात को रेडी थी। तो ऐसा लग रहा था कि हाँ चलो मैडम ने कुछ अपने ऊपर काम किया है, अपने ऊपर ध्यान दिया है। अदरवाइज जैसा ये बोलती है कि house wife house wife house wife सुबह पाँच बजे उठ करके बर्तन धोती है, कपड़े धोती है, लंच बनाती है, अपने बच्चों का टिफिन बनाती है, ये सारे काम हाउस वाइफ सुबह पाँच बजे से ही करना स्टार्ट कर देती है। इनकी मॉर्निंग इनकी मॉर्निंग तो दस से ग्यारह बजे के बाद ही होती है, because रात को दो बजे तीन बजे तक तो इनको जगना है, व्लॉग शूट करना है, कुछ खाने का मन कर गया तो वो ऑर्डर करना है या बनाना है खुद से, क्योंकि दो तीन बजे तो वैसे भी कोई शॉप नहीं खुली होती, या फिर गॉड नोज मुंबई में हो सकता है कि बहुत सारी शॉप्स खुली हुई होती होंगी। तो इनकी ये सारी हरकतें चलती रहती है। सो हाउस वाइफ वाले कोई ऐसे गुण इसके अंदर है नहीं, ये बस सिर्फ और सिर्फ एक लेजी लेडी है। जितना ज़्यादा ये अपने आप को super woman super woman super woman बोलती रहती है, वैसा कुछ भी नहीं है। ये एक लेजी लेडी है। साथ ही साथ इसका हस्बैंड भी इतना लेजी है कि खुद के लिए कोई कंटेंट भी ढूंढ नहीं पाता। इस वजह से उसने अपनी मैडम से ही कंटेंट मांग लिया कि बर्थडे गिफ्ट क्या चाहिए, ये कंटेंट मुझे दे दो।
तो दोनों ननद भाभी की यही आदतें हैं कि अधेड़ उम्र की हो जाने के बाद बच्चों वाली हरकत इन दोनों को करनी है एंड इसी के साथ अपने कंटेंट को बढ़ाना है, ब्लॉग को बढ़ाना है एंड पैसे छापने हैं। तो यही थी इनके व्लॉग्स में इनकी नौटंकी जिसके ऊपर मुझे डिस्कस करना था। सो बहुत जल्द मैं आऊँगी एक नए पॉडकास्ट के साथ। आई होप आपको आज का ये पॉडकास्ट अच्छा लगा होगा। वेल गाइस, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको आज का ये पॉडकास्ट कैसा लगा एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Have a nice day, bye bye.